Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
देश में भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचारियों पर लगा लगाने के लिए इनकम टैक्स विभाग ने फेसलेस असेसमेंट सर्विस शुरू कर दिया है। आसान शब्दों में ये समझ लें तो पहले अक्सर आरोप लगते थे कि आरोपी को इनकम टैक्स दफ्तर से किसी भी तरह का नोटिस आने के बाद उसके संबंधित अधिकारी या कर्मचारी के पास आते ही मामले की डील कर ली जाती थी। अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये सिस्टम पूरी तरह से बदल जाएगा। इस योजना को पायलट प्रोजेक्ट के तहत पिछले कुछ महीनों से दिल्ली, मुंबई समेत कई शहरों में प्रयोग किया जा रहा है। अब तक के नतीजे काफ़ी अच्छे भी आ रहे हैं। Faceless e assessment, P M Modi income tax विभाग में फेसलेस ई-असेसमेंट की सुविधा शुरू करने का ऐलान कर दिया है। ये देश में बहुत बड़ी सुविधा है। फेसलेस असेसमेंट एक तरह का इलेक्ट्रॉनिक मोड होता है जो एक सॉफ्टवेयर के जरिए प्रयोग किया जाता है। इसके तहत आपको किसी भी इनकम टैक्स अधिकारी के सामने या उसके दफ्तर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। किसी भी शख्स को income tax scrutiny assessment notice के लिए किसी भी तरह की भागदौड़ करना या चार्टेड अकाउंट के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के साथ ही न्याय मिलने की गारंटी माना जा सकता है। आसान शब्दों में समझे तो पहले अक्सर आरोप लगते थे कि आरोपी को इनकम टैक्स दफ्तर से किसी भी तरह का नोटिस आने के बाद उसके संबंधित अधिकारी या कर्मचारी के पास आते ही मामले की डील कर ली जाती थी। इस तरह के आरोप को खत्म करने और हमेशा के लिए भ्रष्टाचार पर रोक लगाने के लिए फेसलेस ई-असेसमेंट के तहत किसी भी एस एस सी का टैक्स मामलों में अब असेसमेंट ऑफिसर से मिलने की ज़रूरत नहीं होगी। पिछले साल नेशनल असेसमेंट सेंटर शुरू किया गया था। इसके तहत किसी भी शख्स को स्क्रूटनी के लिए चुना जाएगा, जिसके बाद उसके नाम और एड्रेस के बारे में संबंधित अधिकारी को जानकारी नहीं होगी। अगर मामला बिहार का होगा तो उस मामले की तफ्तीश के लिए दिल्ली, हैदराबाद, हरियाणा या किसी अन्य शहर में उस मामले को भेज दिया जाएगा। उन्हें सभी डॉक्यूमेंट ऑनलाइन देने पड़ेंगे। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की report.
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.